जग्गा जासूस फ्लॉप होने पर भड़के हैं रिशी कपूर और अनुराग बसू को उन्होंने गैर जिम्मेदार बताया है रनबीर कपूर की फिल्म जग्गा जासूस ओडियंस और क्रिटिक्स का दिल नहीं जीत पाई तीन साल तक लगातार इसकी रिलीस डेट तलने के बाद जब ये फिल्म पिछले हफते सिनेमा घरों में आई तो अब केवल 45 करोड का बिजनस कर पाई हलाकि इस मामले पर रनबीर तो चुप हैं पर उनके डाट रिशी कपूर डिरेक्टर अनुराग बासू पर काफी नाराज है इनका कहना है कि अनुराग ए गैर जिम्मेदार डिरेक्टर है वो वक्त पर फिल्म पूरी नहीं कर पाए है रिलीस के एक दिन पहले बुद्वार तक अनुराग मिकसिंग ही कर रहे थे वहीं उन्होंने फ्रीतम पर भी गुस्सा निकाला क्योंकि उन्होंने म्यूजिक डिलिवरी रिलीस के एक हफते पहले ही की थी रिशी का ये भी कहना है कि फिल्म मेकर ने रिलीस से पहले इस पर किसी की राय लेना जरूरी नहीं समझा और नहीं किसी को ये फिल्म दिखाई बता दें रनबीर इस फिल्म के सिर्फ लीड आक्टर ही नहीं थे बलके इसके को प्रडूसर भी थे इतना इने रिशी ने तो यहां तक बोल दिया कि मैं एकता कपूर से भी सहमत हूँ जब उन्होंने अपनी एक फिल्म में इन्हें बाहर करने का फैसला किया था वहीं साल 2010 में फिल्म काइच में भी अनुराग को राकेश रोशन के साथ काम करने में परिशानी आई थी इस सब के अलावा यह फिल्म इन्टोनाशनल मारकेट में भी रिलीज नहीं की गई इस वजए से भी रिशी खासे नाराज हैं सिंगापूर और गल्फ में फिल्म सिर्फ इसलिए रिलीज नहीं की गई क्योंकि वहां रिलीज से कुछ तिन पहले ही फिल्म डिलिवर करनी पड़ी थी